हेलो एवरिवन आज की इस वीडियो में मैं कलास 10 का एक इंपोर्टेंट फार्मर लेटर को बताने जा रहा हूं जैसा कि आप सभी जान रहें कि कलास 10 का जो जैक बोड है वो एक महने के बाद आने की आठ महीच से स्टार्ट होने वाला है और उसमें फार्मर लेटर इस वर्स जैदा पूछे जाएंगे इसलिए मैं इस वीडियो में एक फार्मर लेटर को बताने जा रहा हूं वो लेटर है पुलिश कमिशनर के पास लेटर स्टार्ट लेटर है राइट ये लेटर टू दा पुलिश कमिशनर कम्पलेनिग अबाउट दा राइजिंग इन्सिदेंट अब क्राइम इन्सिदेंट मतलता घटना है अपराज की घटनाएं वो बढ़ते जा रही है आपके सिटी में आपके सहर में अपराज की घटनाएं बढ़ती जा रही है जिस वज़़े से आपको पुलिश कमिशनर के पास एक कम्पलेन लेटर लिखना है इन्योर सिटी आपके सहर में लेसे स्टाड। जैसा कि आप सभी जानते हैं फार्मलेटर लिखने के लिए सबसे पहले हमें सेंडर एड्रेस लिखना होता है kindergarten address हम सेंडर एड्रेस से स्टा स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक center address आप जहां से लिखरें उसको लिखьें जैसे कि मैं लिख रहा हूँ मोहनपूर यह address हो गया गिरीडी यह आपका address हो गया center address एक line छोड़ देंगे यहां blank उसके बाद date लिखेंगे 4th April 2021 जो भी date रहेगा उसको हम लिख लेंगे किसके पास हम लिख रहे हैं यहां पर one line blank छोड़ के लिखेंगे तू दा पुलीश कमिशनर राची उसके बाद हमें subject लिखना होता है किस विखें में हम लिख रहे हैं तो subject हम लिखेंगे about the rising rate of crime about the rising rate of crime crime rate बढ़ने के समन्द में उसके बाद हमनों start करते हैं महा से I would like to draw your kind attention I would like to draw your kind attention towards the rising rate of crimes and indifferent attitude of police in greedy city I would like to draw your kind attention towards the rising rate of crimes and indifferent attitude of police in greedy city I would like to draw your kind attention में आपका ध्यान rising rate of crimes अपराध के बढ़ते हुए और indifferent attitude का मतलभ होता है उदासिन रवईया police का जो है उदासिन रवईया किदर greedy city की ओर आपका ध्यान को आकरसित करना चाहता हूँ या तो खिचना चाहता हूँ indifferent attitude का मिनिंग हो गया उदासिन रवईया देखी आतो नजरिया भी कर सकते हैं उदासिन रवईया police के उदासिन रवईया और बढ़ते हुए crime के तरफ आपका ध्यान आकरसित करना चाहता हूँ या तो खिचना चाहता हूँ next है cases of theft, ravage, chain snatching, pickpocketing have become order of the day cases of theft, chori के case, ravage, loot का case, chain snatching, chain snatching मतलता है chain खिचने का case, pickpocketing, pocket मारों का case have become order of the day हर दिन कई धन्दा बन गया है the school going girls and citizens of this area live in fear the school going girls, school जाने वाली लड़किया और यहां के नागरिक जो है वो डर में जीते हैं या तो डर में जी रहे हैं, डर में जीते हैं we feel quite insecure, we feel quite insecure due to anti-social element anti-social element मतलब हो गया, असमाजिक तत्मों के कारण due to मतलब के कारण, असमाजिक तत्मों के कारण हम काफी असुरुचित महसूस करते हैं काफी असुरुचित महसूस करते हैं next है, yesterday two bike riders looted a bank worker and ran away with three lakh रुपीज कल, yesterday मतलब जबीत गया, कल दो bike rider, bike चलाने वाले looted a bank worker, एक bank करमचारी को लुट लिये and ran away और भाग गये with three rupees lakh, तिन लाख रुपिया लेके such types of incident in इस परकार की घटनाएं happen every day, हर दिन होती है the local police don't take any hard and fast action against these crimes यहां की local police जो है, इन क्रैमों के परती, अपराधों के परती आपराधों के बिरोध कोई भी hard, कठोर और fast action नहीं लेते है so, last में यहां पैरा हमले छोड़ेंगे पैरा छोड़ेंगे बार लिखेंगे, so I request you इसलिए मैं आपसे आगरा करता हूं to take hard and fast action against it immediately मैं आपसे अनुरोध करता हूं, आपसे आगरा करता हूं कि आप इसके परती आतो इसके बिरोध अगेंस्ट, कोई hard और fast action जल्द से जल्द ले thanking you, last में हम लोग एक लाइन छोड़ के लिखेंगे thanking you, yours faithfully, राहुल कुमार तो अगर question में, question में दिया हुआ है name तो उसके को लोग लिखेंगे अगर question में name नहीं दिया हुआ है तो आप अपना name को लिख सकते है आपका अभारी राहुल कुमार तो students यह बहुत important formulator है जो कि प्राया एक्जाम में पूछे गए है if you like this video, please share and subscribe, thank you